हेलो दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड बहुत ही ज़्यादा यूज होने वाली एप्लीकेशन है, जो कि आज ही हर एक सेक्टर में कॉमनली यूज होती ही है। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे आप अच्छे तरीके से कमांड पा सको, इसके लिए मैं यहाँ बिल्कुल बेसिक तरीके से control A to control Z shortcuts लेके आया हूँ। इसका यूज कहाँ और कैसे करनी है, किस तरह से यूज़ की जाती है, उनका रिज़ल्ट क्या आता है, ये प्रैक्टिकली करके बताने वाला हूँ। याद रखिएगा, अगर आप सीखने में इंटरेस्ट हैं तो लास्ट तक बने रहिएगा। सीधी बात, नो बकवास। मैं Tushar Singh और बनाते हैं वीडियो को खास TS Computertech चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, मैं यहां एम एस वर्ड के सभी shortcuts control A to control Z को डिटेल में लिख रखा हूं, जिससे कि आप सभी को समझने में आसानी हो। अगर दोस्तों आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो ज़रूर से आप मेरे Instagram channel TS computer tech को फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो चलिए करते हैं शुरू। अगर आप गर्ल्स हो तो लाइक करो और बॉयज हो तो कमेंट करो, सब्सक्राइब तो कर ही दिया होगा। दोस्तों, अभी आप देख सकते हो कि स्क्रीन पर एक कीबोर्ड दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि जब मैं बोलूँ कंट्रोल प्लस ए दबाइए तो आपको कंट्रोल दबाना है। देखिए, इधर भी एक कंट्रोल का बटन है और एक इधर भी कंट्रोल का बटन है। दोनों में से आप कोई भी कंट्रोल बटन दबा सकते हैं। जब मैं बोलूँ कंट्रोल प्लस ए दबाइए तो कंट्रोल को दबा के ही रखना है और उसके बाद ए बटन दबाना है, ठीक है। अगर मैं बोलूँ कंट्रोल प्लस एम बटन दबाइए तो आपको कंट्रोल बटन दबा के ही रखना है, उसको छोड़ना नहीं है और उसके बाद आपको ये एम बटन दबाना है, ठीक है। आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो नए होंगे, वो क्या करेंगे, पहले कंट्रोल और उसके बाद प्लस दबा देंगे, ये वाला ऊपर के साइड जो दिखाई दे रहा है, और फिर एम दबा देंगे। ऐसा नहीं करना है, ठीक है। इसीलिए मैं आपको समझा रहा हूँ ताकि आपसे कोई भी गलती ना हो। जब मैं बोलूँ कंट्रोल प्लस एम बटन दबाइए तो आपको कंट्रोल बटन दबा कर ही रखना है, फिर एफ बटन दबाना है। तो यहाँ से आपको ये जानकारी मिली होगी कि कैसे हम बटन को दबा सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे control plus A. Control plus A से क्या होता है, तो to select all the text. कहने का मतलब है उस डॉक्यूमेंट में जो भी डाटा होगा वो सारा का सारा कंट्रोल प्लस ए से सेलेक्ट हो जाएगा, है ना।
आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ पैराग्राफ लिखे हुए हैं और कुछ इमेजेस है, है ना। अगर इन सभी को एक बार में सेलेक्ट करना है तो वहाँ पे हम कंट्रोल प्लस ए का यूज करेंगे। ध्यान रहे कंट्रोल को दबा के रखना है, फिर ए को प्रेस करना है। जैसे ही यहाँ पे हम कंट्रोल प्लस ए प्रेस करेंगे तो देखिए इमेज के साथ साथ हम हमारा टेक्स्ट भी सेलेक्ट हो गया है। कहने का मतलब है कि हमारे डॉक्यूमेंट में जो भी कुछ होगा, शेप्स हो, इमेज हो, टेक्स्ट हो, एक्सेट्रा, वो सारा का सारा कंट्रोल प्लस ए से सेलेक्ट हो जाएगा। तो कंट्रोल प्लस ए से सेलेक्ट ऑल। और अब बात करते हैं कंट्रोल प्लस बी से क्या होता है। तो कंट्रोल प्लस बी से टू बोल्ड सेलेक्टेड टेक्स्ट, यानी कहने का मतलब है हम अपने सेलेक्ट किए हुए टेक्स्ट को कंट्रोल प्लस बी से बोल्ड करते हैं, है ना। तो आइए हम इसको प्रैक्टिकली समझते हैं। यहाँ पे हमको जिस भी टेक्स्ट को बोल्ड करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम उसे ड्रैग करके कर लेंगे सेलेक्ट। इसके बाद कंट्रोल प्लस बी बटन दबाने से हम देखेंगे हमारा ये टेक्स्ट बोल्ड हो गया है ना। बोल्ड कहने का मतलब है टेक्स्ट थोड़ा सा डार्क हो गया। अगर हमको सारा डाटा को बोल्ड करना है तो मैंने अभी आपको बताया कंट्रोल प्लस ए से सेलेक्ट ऑल, कंट्रोल प्लस ए से सेलेक्ट ऑल और कंट्रोल प्लस बी से बोल्ड, है ना। कंट्रोल प्लस ए से सेलेक्ट ऑल और कंट्रोल प्लस बी से बोल्ड। अब हम बात करते हैं कंट्रोल प्लस सी से क्या होता है। तो टू कॉपी सेलेक्टेड टेक्स्ट, यानी हम अपने सेलेक्ट किए हुए टेक्स्ट को कॉपी करते हैं ना, मतलब कि उसका डुप्लीकेट बनाते हैं। किसी भी डाटा का डुप्लीकेट करना हो तो हम वहाँ पे कॉपी का यूज करते हैं। तो आइए इसको भी हम प्रैक्टिकली समझते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मान लीजिए ऑन द इंसर्ट टैब वाले पैराग्राफ को हम लोग को कॉपी करना है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसे कर लेंगे सेलेक्ट। उसके बाद डुप्लीकेट करने के लिए कंट्रोल प्लस सी और ये डाटा हमारा हो गया कॉपी। अभी आपको नहीं दिख रहा होगा क्योंकि कॉपी करने के बाद कोई भी डाटा वो क्लिपबोर्ड में जा कर के सेव हो जाता है, है ना। इसका डुप्लीकेट बनाने के लिए हम कंट्रोल प्लस we से पेस्ट करेंगे, है ना। ऑन द इंसर्ट टैब इसको हम लोग कंट्रोल we से पेस्ट कर लेंगे। कंट्रोल सी से कॉपी और कंट्रोल we से पेस्ट। पेस्ट के बारे में हम लोग फिर से आगे भी पढ़ेंगे। और अब बढ़ते हैं आगे और अब बात करते हैं कंट्रोल प्लस डी।
तो कंट्रोल प्लस डी से होता है open font dialog box and duplicate any object. कहने का मतलब है कंट्रोल प्लस डी से फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होगा और कंट्रोल प्लस डी से हम किसी भी ऑब्जेक्ट का डुप्लीकेट बना सकते हैं। ऑब्जेक्ट का मतलब है अगर आपके डॉक्यूमेंट में कोई इमेज हो, कोई शेप हो, तो उसको हम लोग सेलेक्ट करके उसका डुप्लीकेट को तैयार कर सकते हैं, है ना। तो आइए हम इसको भी प्रैक्टिकली समझते हैं। यहाँ पे अभी यहाँ पे अभी हम जैसे ही कंट्रोल प्लस डी को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे क्या दे-, देखेंगे कि फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है ना। यहाँ पे सिंपली हम डॉक्यूमेंट में अगर, अगर कंट्रोल प्लस डी को प्रेस किए तो यहाँ पे देखें कि फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। यहाँ से हम बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, फॉन्ट का साइज, फॉन्ट का कलर, सब स्क्रिप्ट, सुपर स्क्रिप्ट और भी बहुत कुछ यहाँ पे हम लोग इस फॉन्ट डायलॉग बॉक्स से कर सकते हैं। अभी हम लोग शॉर्टकट के बारे में पढ़ रहे हैं। जब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एम एस वर्ड को पढ़ेंगे तो इसके बारे में हम लोग वहाँ पे और बात कर लेंगे, है ना। और अब बात करते हैं कंट्रोल प्लस डी से डुप्लीकेट, है ना। तो उसके लिए हमको किसी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना होगा तब वो काम करेगा। जैसे अभी आप देख सकते हैं इस डॉक्यूमेंट पे एक इमेज दिखाई दे रहा है आपको, है ना, एक इमेज दिखाई दे रहा है। इसको जैसे ही हम लेफ्ट क्लिक करेंगे माउस से तो ये इमेज हमारा सेलेक्ट हो गया। और जैसे ही अब यहाँ पे हम कंट्रोल के साथ डी प्रेस करेंगे, देखिए इसका एक डुप्लीकेट तैयार हो गया, है ना। जैसे ही हम इन दोनों इमेज को सेलेक्ट कर लिए, फिर कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ डी बटन प्रेस करते हैं तो हम देखेंगे कि उस इमेज का यहाँ पे डुप्लीकेट तैयार हो गया। तो मैंने अभी आपको क्या बताया, कंट्रोल प्लस डी से फॉन्ट डायलॉग बॉक्स और कंट्रोल प्लस डी से डुप्लीकेट एनी ऑब्जेक्ट, है ना। और अब बात करते हैं control plus E. Control plus E से होता है अलाइन टू द सेंटर. कहने का मतलब है कि हमारे डॉक्यूमेंट में जो भी टेक्स्ट लिखा हो, हम चाहते हैं कि वो पेज के बीचों बीच सेंटर में लिखा है, तो वो, तो उसके लिए हम लोग कंट्रोल प्लस ई बटन का यूज करते हैं। आइए इसको भी हम लोग समझते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं जो भी यहाँ पे लाइन लिखा हुआ है, कोई लाइन लाइन आगे है तो कोई लाइन पीछे है, और लेफ्ट साइड से सारा लाइन एक, एक ही समान में है, है ना। तो हमको सेंटर करने के लिए first of all control plus A से सेलेक्ट करना होगा, है ना। कंट्रोल प्लस ए से सेलेक्ट करना होगा। फिर सेंटर करने के लिए हमको कंट्रोल प्लस ई का ई बटन को प्रेस करना पड़ेगा। सेंटर के लिए कंट्रोल प्लस ई बटन जैसे ही प्रेस करेंगे, हम देखेंगे कि हमारा, हमारा टेक्स्ट सेंटर में आ चुका है, है ना। ये, ये देखिए, पहले आगे पीछे में था और अब दोनों साइड से इक्वल है। अगर यहाँ से क्लियर नहीं हुआ तो मैं थोड़ा सा क्लियर और करना चाहूँगा। यहाँ पे मैं एक लाइन लिखता हूँ, T S computer tech. मेरी ये पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जो भी कुछ आपको बताऊं वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आना चाहिए, है ना। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम सेंटर में लाने के लिए सबसे पहले इसको ड्रैग करके कर लेंगे सेलेक्ट। जैसे ही हम कीबोर्ड से control plus E button press करेंगे, देखिए TS Computertech आप ठीक पेज के बीचों बीच में देख सकते हैं, है ना। तो इस प्रकार से हम कंट्रोल प्लस ई से सेंटर का यूज करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और अब बात करते हैं कंट्रोल प्लस एफ। तो कंट्रोल प्लस एफ से होता है फाइंड द टेक्स्ट. फाइंड मतलब होता है खोजना, है ना। फाइंड मतलब होता है खोजना। तो हम अपने डॉक्यूमेंट में अगर हमें खोजना है कि में द कहाँ कहाँ लिखा हुआ है, कितने टाइम्स द का यूज हुआ है, तो वहाँ से हम, तो उस कंडीशन में हम वहाँ वहाँ पे फाइंड का यूज करते हैं, है ना। तो आइए हम इसे भी समझते हैं। यहाँ पे मान लीजिए हमको द खोजना है कि हमारे इस डॉक्यूमेंट में द कहाँ कहाँ पे लिखा हुआ है, है ना, कितनी टाइम्स लिखा हुआ है, कहाँ कहाँ लिखा हुआ है। तो उसके लिए हम अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एफ बटन को प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे एक नेविगेशन बार ओपन होगा और यहाँ पे हमको अगर द को खोजना है तो यहाँ पे हम लिखेंगे टी एच ई ई द, है ना। तो यहाँ पे देखेंगे कि द कहाँ जहाँ जहाँ लिखा हुआ है डॉक्यूमेंट में वो ऑटोमेटिक हाईलाइट हो गया है ना। तो इस तरीके से हम यहाँ पे फाइंड का यूज कर, करते हैं। अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कंट्रोल प्लस जी। तो कंट्रोल प्लस जी से होता है गो टू। गो टू का मतलब है कि अगर हमारे पास एक 50 से 60 पेज का एक डॉक्यूमेंट है, अगर हम फर्स्ट नंबर में हैं और डायरेक्टली हम जंप करना चाहते हैं पचासवें पेज पे, तो उस कंडीशन में हम गो टू का यूज करेंगे, है ना। जैसे कि आइए हम इसको प्रैक्टिकली समझते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया, हमारे पास अभी दो पेज का डॉक्यूमेंट है ना, फर्स्ट, फर्स्ट पेज ऊपर में है और सेकंड पेज ये है। तो यहाँ पे हम लोग प्रेस करेंगे कंट्रोल के साथ जी,
तो गो टू का एक यहाँ पे डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा।
तो यहाँ पे पूछ रहा है इंटर पेज नंबर, हम पेज नंबर डालेंगे टू और जैसे ही गो टू पे क्लिक करेंगे, ये देखिए हम लोग अपने सेकंड नंबर पेज पे आ गए हैं, है ना। तो जैसे ही यहाँ पे हम वन प्रेस करेंगे और गो टू पे क्लिक करेंगे, देखिए हम लोग अपने फर्स्ट पेज पे आ गए हैं। तो इस प्रकार से हम गो टू बटन का यूज करते हैं।
अब हम लोग बात करेंगे कंट्रोल प्लस एच। तो कंट्रोल प्लस एच से होता है रिप्लेस। रिप्लेस का मतलब होता है
बदलना, है ना। किसी वर्ड को अगर दूसरे वर्ड में कन्वर्ट करना हो तो उस कंडीशन में हम रिप्लेस का यूज करते हैं। फॉर एग्जांपल, इसका अच्छा खासा यूज थ्री इडियट में स्पीच के दौरान किया गया था, है ना।
ये तो आइए हम इसको भी प्रैक्टिकली समझते हैं। तो यहाँ पे मान लीजिए जहाँ जहाँ पे द लिखा हुआ है, हम चाहते हैं कि एक ही बार में वो वो अगर पीसी में कन्वर्ट हो जाए तो उसके लिए हम वहाँ पे रिप्लेस का ही यूज करेंगे, है ना। तो हम अपने कीबोर्ड से प्रेस करेंगे कंट्रोल के साथ एच। देखिए यहाँ पे फाइंड, रिप्लेस, गो टू तीनों एक ही मेनू में है, है ना। तो यहाँ पे कह रहा है फाइंड what, क्या आपको खोजना है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे हम लिखते हैं द, है ना, टी एच ई द। उसके बाद पूछ रहा है रिप्लेस विथ, द को किस चीज़ में आप चेंज करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं पीसी, है ना, पीसी फॉर एग्जांपल पीसी। यहाँ पे जैसे ही रिप्लेस ऑल करेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे देखिए बता दिया कि 46 रिप्लेसमेंट, 46 वर्ड को पीसी में कन्वर्ट किया गया है ना। यहाँ से करते हैं ओके, इसको करेंगे क्लोज। देखिए जहाँ जहाँ द लिखा हुआ था वो सब पीसी में यूज हो गया। हम आपको दिखाना चाहेंगे कंट्रोल प्लस एफ से, और यहाँ पे हम लिखते हैं पीसी। देखिए जहाँ जहाँ द था वहाँ वहाँ पीसी आ गया है ना। तो इस इस तरीके से हम रिप्लेस का यूज करते हैं। अब हम लोग बात करेंगे कंट्रोल प्लस आई। तो कंट्रोल प्लस आई से होता है इटैलिक, है ना। इटैलिक कहने का मतलब है कि वो वर्ड थोड़ा सा टेढ़ा हो जाएगा, है ना। तो आइए हम लोग हम इसे भी प्रैक्टिकली समझते हैं। यहाँ पे जिस भी वर्ड को हमको इटैलिक करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम उसे कर लेंगे सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से जैसे ही कंट्रोल के साथ आई बटन को प्रेस करेंगे, देखिए वो वर्ड हल्का सा टेढ़ा हो गया है ना। तो हम लोग कंट्रोल प्लस आई से इटैलिक करते हैं, ठीक है। आइए अब बढ़ते हैं आगे। अब हम लोग बात करेंगे कंट्रोल प्लस जे। तो कंट्रोल प्लस जे से होता है जस्टिफाई, है ना। तो आइए हम इसे समझते हैं।
ये जो टेक्स्ट आप देख रहे हैं वो देखिए लेफ़्ट साइड से तो बराबर है लेकिन राइट साइड से बराबर नहीं है। कोई लाइन ज़्यादा है तो कोई लाइन कम है। जस्टिफाई करने का मतलब ये है कि इधर से भी लाइन बराबर होगा और इधर से भी, है ना। जब कोई आप डॉक्यूमेंट बनाओगे, अगर वो एक तरफ से बराबर होगा और एक तरफ से बराबर नहीं होगा तो वो डॉक्यूमेंट हमारा अच्छा नहीं लगेगा, है ना। तो इसलिए हम लोग डॉक्यूमेंट को सुंदर और अट्रैक्टिव बनाने के लिए जस्टिफाई का यूज करते हैं। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे कंट्रोल प्लस ए से सेलेक्ट ऑल करना होगा, है ना।
उसके बाद जैसे ही हम यहाँ पे कंट्रोल के साथ जे प्रेस करेंगे तो हम देखेंगे कि हमारा वो डाटा दोनों ओर से एक समान हो गया है ना। अब ये डॉक्यूमेंट कहीं जा कर के एक प्रोफेशनल लग रहा है, है ना। तो तो अच्छे ढंग से अच्छे ढंग से क्रिएट करने के लिए, अच्छे ढंग से यूज करने के लिए हम लोग यहाँ पे जस्टिफाई का यूज करते हैं। तो आइए अब बढ़ते हैं आगे। अब बात करते हैं कंट्रोल प्लस के। तो कंट्रोल प्लस के से होता है इंसर्ट हाइपरलिंक। कहने का मतलब है हाइपरलिंक एक ऐसा सिस्टम होता है जब कभी आप किसी वर्ड पे क्लिक करो तो आप उस वर्ड से दूसरे डॉक्यूमेंट पे चले जाओ, है ना। तो आइए इसको हम अच्छे से समझने के लिए हम इसे प्रैक्टिकल के रूप में समझते हैं। मान लिया जाए इंसर्ट टैब को लिंक करनी है किसी और पेज से, तो सबसे पहले हम इसे कर लेंगे सेलेक्ट। उसके बाद यहाँ पे हम जैसे ही कंट्रोल के साथ के बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे एक हाइपर लिंक का पॉपअप खुल जाएगा, है ना। यहाँ पे कह रहा है कि हम हमको जिस भी डॉक्यूमेंट से इसको लिंक करना है वो लिंक यहाँ पे हम इसको दे देंगे। यहाँ से हम इसे ले लेते हैं और करते हैं यहाँ से ओके, है ना। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लिंक करने के बाद इंसर्ट टैब का कलर चेंज हो गया है। तो यहाँ पे हम जैसे ही इंसर्ट टैब पे कंट्रोल के साथ लेफ्ट माउस बटन क्लिक करेंगे तो हम डायरेक्टली उस पेज पे पहुँच जाएंगे जिस पेज को हम यहाँ से लिंक किए हुए हैं। तो यहाँ पे हम जाएंगे कंट्रोल के साथ लेफ्ट बटन क्लिक करने से हम यहाँ पे उस पेज पे, पे पहुँच जाएंगे जिस पेज को हम यहाँ से लिंक किए हुए थे, है ना। तो इस तरीके से हम हाइपरलिंक का यूज करते हैं। तो आइए अब बढ़ते हैं आगे और अब बात करते हैं कंट्रोल प्लस एल। तो कंट्रोल प्लस एल से क्या होता है, टू लेफ्ट अलाइनमेंट, है ना। हम अपने टेक्स्ट को लेफ्ट में अलाइन करने के लिए कंट्रोल प्लस एल का यूज करते हैं। तो आइए इसे हम लोग प्रैक्टिकली समझते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं ये लेफ्ट साइड से अलाइन किया हुआ है ना। तो सबसे पहले हम इसे कर लेते हैं सेलेक्ट और इसे राइट में कर लेते हैं अलाइन। ऐसा मैंने इसलिए किया है ताकि आपको मैं समझा सकूं, है ना। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा डाटा अभी राइट साइड में अलाइन किया हुआ है। अगर हमको लेफ़्ट साइड में अलाइन करना है तो सबसे पहले हम उसे करेंगे सेलेक्ट। उसके बाद जैसे ही कीबोर्ड से हम control plus L button press करेंगे, देखिए वो राइट के साइड अलाइन हो गया है ना।
तो इस तरीके से हम कंट्रोल प्लस एल से लेफ्ट अलाइनमेंट का यूज करते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अब हम लोग बात करते हैं कंट्रोल प्लस एम। तो कंट्रोल प्लस एम से होता है इंक्रीज इंडेंट और कंट्रोल शिफ्ट एम से होता है डिक्रीज इंडेंट, है ना। तो आइए इसे भी हम लोग प्रैक्टिकली समझते हैं। मान लिया जाए कि जिस भी पैराग्राफ को हमको इंडेंट करना है उस पैराग्राफ के फर्स्ट में हम क्लिक कर देंगे और जैसे ही कंट्रोल के साथ एम बटन प्रेस करेंगे हम देखेंगे कि वो पैराग्राफ हमारा इंडेंट हो रहा है, है ना। और उसे बैक करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट के साथ हम लोग एम बटन प्रेस करेंगे, वो हमारा इंडेंट डिक्रीज हो जाएगा, है ना। तो इस तरह से कंट्रोल के साथ एम बटन से इंक्रीज और कंट्रोल शिफ्ट एम से डिक्रीज, है ना। इंक्रीज इंडेंट और डिक्रीज इंडेंट आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे। और अब हम लोग बात करेंगे कंट्रोल प्लस एन। तो कंट्रोल प्लस एन से होता है open a new blank document. इसका कहने का मतलब है कि हम अपने डॉक्यूमेंट में जैसे ही कंट्रोल प्लस एन बटन को प्रेस करेंगे, देखेंगे एक नया डॉक्यूमेंट हमारे सामने ओपन हो गया है ना। हम न्यू डॉक्यूमेंट, जब भी हम किसी डॉक्यूमेंट पे काम कर रहे हैं, अगर हम चाहते हैं कि न्यू फाइल आ जाए तो वहाँ पे हम लोग कंट्रोल प्लस एन बटन का यूज करेंगे, है ना। आशा करते हैं कि हम आपको जो भी कुछ समझा रहे हैं वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा, है ना। तो सर चलिए बढ़ते हैं आगे। और अब हम बात करेंगे कंट्रोल प्लस ओ। तो कंट्रोल प्लस ओ से होता है दोस्तों open a saved file. Save किए हुए फाइल को अगर ओपन करना है तो उस कंडीशन में हम लोग कंट्रोल प्लस ओ का यूज करेंगे। यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे जैसे ही हम कंट्रोल के साथ ओ बटन को प्रेस करेंगे, यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि हम कौन से फाइल को ओपन करना चाहते हैं। हमें जिस भी फाइल को ओपन करना हो सिंपली वहाँ पे हम क्लिक करके यहाँ से ओपन पे क्लिक करेंगे, वो फाइल हमारे सामने में ओपन हो जाएगा, है ना। और अब हम लोग बात करेंगे कंट्रोल प्लस पी। तो कंट्रोल प्लस पी से होता है दोस्तों to print a ready document, है ना, to print a ready document. तो, तो आइए हम इसे भी समझते हैं। जैसे ही हम अपने डॉक्यूमेंट में कंट्रोल के साथ पी बटन को प्रेस करेंगे तो प्रिंट का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा, है ना। आपको यहाँ पे प्रिंट का प्रीव्यू दिखा रहा है कि आपका पेज ऐसा ही प्रिंट होगा, है ना। यहाँ से हम लोग इस डॉक्यूमेंट को प्रिंट कर सकते हैं, मतलब कंट्रोल पी से प्रिंट होता है ना। तो आइए अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। दोस्तों अगर आपको यहाँ तक बिल्कुल अच्छे से समझ में आ रहा है तो आप लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें, है ना।
मेरी पूरी मेहनत है कि आपको मैं जो भी कुछ बताऊं वो आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आनी ही चाहिए। अगर आपको समझ में नहीं आया तो मेरा सारा मेहनत व्यर्थ है। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे और अब बात करेंगे कंट्रोल प्लस क्यू। तो कंट्रोल प्लस क्यू से होता है इन्वर्स इंडेंट, है ना। कंट्रोल प्लस क्यू से होता है इन्वर्स इंडेंट। हम यहाँ पे पढ़े थे कंट्रोल प्लस एम से इंक्रीज इंडेंट और यहाँ पे है कंट्रोल प्लस क्यू से इन्वर्स इंडेंट, है ना। आइए दो, दोनों में अंतर क्या है हम इसे भी समझते हैं। तो दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पे कंट्रोल के साथ एम बटन को प्रेस करेंगे, देखेंगे कि हमारा इंडेंट इंक्रीज हो रहा है, है ना। और यहाँ पे जैसे ही हम लोग कंट्रोल प्लस क्यू बटन को प्रेस करेंगे, देखिए वो इन्वर्स हो गया है ना, मतलब कि वो ऑटोमेटिक बैक में आ गया। कंट्रोल प्लस एम से इंक्रीज इंडेंट और कंट्रोल क्यू से इन्वर्स इंडेंट, है ना। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे। तो अब दोस्तों हम बात करेंगे कंट्रोल प्लस आर से क्या होता है। तो कंट्रोल प्लस आर से हम aligning your content to the right, मतलब हम अपने डाटा को राइट के साइड अलाइन करने के लिए कंट्रोल प्लस आर बटन का यूज करते हैं। तो आइए इसको समझने के लिए हम आगे की ओर प्रस्थान करते हैं।
यहाँ अभी आप देख सकते हैं लेफ़्ट साइड में सभी लाइन बराबर है और राइट साइड में सभी लाइन इधर उधर है। कोई लाइन आगे की ओर तो कोई लाइन पीछे की ओर है। तो राइट साइड में अलाइन करने के लिए सबसे पहले करेंगे कंट्रोल ए से सेलेक्ट और फिर जैसे ही यहाँ पे हम कंट्रोल प्लस आर कीबोर्ड से प्रेस करेंगे तो हमारा सारा टेक्स्ट राइट के साइड अलाइन हो गया। तो मैं यहाँ फिर से बताना चाहूँगा,
कंट्रोल आर से राइट, कंट्रोल एल से लेफ्ट, कंट्रोल आर से राइट, कंट्रोल एल से लेफ्ट, कंट्रोल ई से सेंटर, कंट्रोल जे से जस्टिफाई, है ना। क्लियर है। तो आइए अब बढ़ते हैं आगे। तो अब बात करते हैं कंट्रोल प्लस एस। तो कंट्रोल प्लस एस से होता है सेव अ न्यू फाइल। जिस भी डॉक्यूमेंट पे हम काम कर रहे हैं अगर वो सेव नहीं है, उसे सेव करना है, तो उस कंडीशन में हम लोग कंट्रोल के साथ एस बटन का यूज करते हैं। तो आइए इसे भी हम समझते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये डॉक्यूमेंट हमारे computer में सेव नहीं है। सेव करने के लिए हम यहाँ पे कंट्रोल के साथ एस बटन का यूज करेंगे। जैसे ही कंट्रोल के साथ एस दबाएंगे यहाँ पे सेव का एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे फाइल नेम पूछ रहा है, है ना। अगर फाइल नेम हम यहाँ पे डाल दिए और जैसे ही हम यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे वो फाइल हमारा सेव हो जाएगा, है ना। तो इस तरीके से हम लोग कंट्रोल एस से न्यू फाइल को सेव करने के लिए यूज करते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे।
तो अब बात करेंगे control plus T. Control plus T से होता है दोस्तों इंक्रीज हैंगिंग इंडेंट और कंट्रोल शिफ्ट टी से होता है डिक्रीज हैंगिंग इंडेंट, है ना। तो आइए इसे भी हम प्रैक्टिकली समझते हैं। तो हैंगिंग इंडेंट करने के लिए हम यहाँ पे जैसे ही कंट्रोल के साथ टी बटन प्रेस करेंगे तो आप देखिए जस्ट लाइक वो लाइन हमारा हैंग हो गया है ना, हैंगिंग इंडेंट मतलब कि वो लाइन हैंग हो गया है। वो लाइन जहाँ पे है वहीं स्थिर है, सेकंड लाइन से पैराग्राफ आगे की ओर बढ़ रहा है ना। फर्स्ट लाइन वहीं का वहीं स्थिर है, सेकंड लाइन आगे की ओर बढ़ रहा है ना। तो इस तरीके से हम लोग हैंगिंग इंडेंट का यूज करते हैं। फिर कंट्रोल शिफ्ट के साथ टी के बटन को जैसे ही हम लोग प्रेस करेंगे यहाँ पे हम, हमारा डिक्रीज हो, हो जाएगा, है ना। तो कंट्रोल के साथ टी बटन करेंगे तो वो हैंगिंग इंडेंट हो जाएगा और कंट्रोल शिफ्ट के साथ टी करेंगे तो वो इंडेंट डिक्रीज हो जाएगा, है ना। तो इस तरीके से हम इंक्रीज और डिक्रीज हैंगिंग इंडेंट का यूज करते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग आगे और अब बात करेंगे कंट्रोल प्लस यू। तो कंट्रोल प्लस यू से होता है तो दोस्तों to underline selected text and control shift D से होता है डबल अंडरलाइन, मतलब हम अपने सेलेक्ट किए हुए टेक्स्ट को सिंगल अंडरलाइन और डबल अंडरलाइन दोनों करना सीखेंगे। तो आइए हम लोग इसे प्रैक्टिकली समझते हैं। यहाँ पे जिस भी टेक्स्ट को हमें अंडर अंडरलाइन करना है सबसे पहले हम उसे कर लेंगे सेलेक्ट, है ना। जैसे डेट आर डिजाइंड टू को हमने कर लिया सेलेक्ट। यहाँ पे हम जैसे ही कंट्रोल यू बटन को प्रेस करेंगे देखिए यहाँ पे सिंगल अंडरलाइन आ गया है ना। आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंगल अंडरलाइन आ गया है। अगर यहाँ पे हमको डबल अंडरलाइन लाना है तो फिर से हम इसे करेंगे सेलेक्ट, उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट और डी जैसे ही प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे डबल अंडरलाइन आ गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कंट्रोल के साथ यू प्रेस करेंगे तो सिंगल अंडरलाइन, कंट्रोल शिफ्ट के साथ डी प्रेस करेंगे तो वहाँ पे डबल अंडरलाइन, कंट्रोल के साथ U combination single underline, control shift के साथ डी का कॉम्बिनेशन डबल अंडरलाइन। और अब हम लोग बात करेंगे कंट्रोल प्लस भी। तो कंट्रोल प्लस भी से होता है टू पेस्ट कॉपी फाइल, है ना। To paste copy file, copy किए हुए फाइल को हम लोग कंट्रोल प्लस भी से पेस्ट करते हैं, है ना। तो आइए इसे हम लोग समझते हैं।
कॉपी किए हुए फाइल को हम लोग कंट्रोल प्लस we से पेस्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे इस तरीके से ड्रैग करके हमें इसे कंट्रोल प्लस सी से कॉपी करना होगा, है ना। कंट्रोल प्लस सी से कॉपी करना होगा। उसके बाद यहाँ पे हमको इसे कंट्रोल प्लस we से पेस्ट करना पड़ेगा, है ना। कंट्रोल प्लस सी से कॉपी और कंट्रोल प्लस we से पेस्ट, कंट्रोल प्लस सी से कॉपी और कंट्रोल प्लस we से पेस्ट। कॉपी किए हुए टेक्स्ट को हम तब तक पेस्ट कर सकते हैं जब तक कि हम किसी दूसरे टेक्स्ट को कॉपी ना किए हों, है ना। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे कंट्रोल प्लस डब्ल्यू से क्या होता है। तो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू से टू क्लोज करेंट फाइल, है ना, टू क्लोज करेंट फाइल मतलब जिस डॉक्यूमेंट पे हम काम कर रहे हैं अगर उसे क्लोज करना है तो उस कंडीशन में हम कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का यूज करेंगे। तो आप देखिए जैसे ही हम कंट्रोल के साथ डब्ल्यू बटन को प्रेस करेंगे, देखिए वो फाइल हमारा क्लोज हो गया, है ना। तो इस तरीके से हम अपने फाइल को क्लोज कर सकते हैं। तो अब हम लोग बात करेंगे कंट्रोल प्लस एक्स। तो कंट्रोल प्लस एक्स से होता है टू कट सेलेक्टेड टेक्स्ट, है ना। सेलेक्ट किए हुए टेक्स्ट को हम लोग कट कर सकते हैं। तो आइए इसे भी हम लोग प्रैक्टिकली समझते हैं। कट का कहने का मतलब है कि मान लीजिए जब किसी टेक्स्ट को उस स्थान से हटा करके दूसरे स्थान पर लेके जाना हो तो वहाँ पे हम लोग कंट्रोल एक्स का यूज करेंगे। मान लिया जाए TS Computertech को हम लोग यहाँ से हटा हटाने के लिए कंट्रोल प्लस एक्स का यूज करते हैं, तो कंट्रोल एक्स से हो गया कट, और लुक के बाद ये बीच वाले पैराग्राफ में हमको वो चाहिए तो हम वहाँ पे कंट्रोल प्लस we से उसको पेस्ट कर देंगे, है ना। कंट्रोल एक्स से कट और कंट्रोल we से पेस्ट, कंट्रोल एक्स से कट, कंट्रोल we से पेस्ट। इसे इस तरह से हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। तो कंट्रोल सी से कॉपी और कंट्रोल we से पेस्ट, है ना। कंट्रोल सी से कॉपी सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही कंट्रोल सी प्रेस करेंगे तो कॉपी, और जैसे ही कंट्रोल के साथ भी प्रेस करेंगे तो वो पेस्ट हो जाएगा, है ना। अगर इसे हटाना है यहाँ से तो कंट्रोल के साथ एक्स प्रेस करेंगे तो वो कट हो जाएगा, फिर कंट्रोल भी प्रेस करेंगे तो वो पेस्ट हो जाएगा, है ना। तो कॉपी कट पेस्ट तीनों आपको अब तक क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अब हम लोग बात करेंगे कंट्रोल वाई रीडू और कंट्रोल जेड अंडू, दोनों एक दूसरे से विपरीत है। तो आइए हम इसे प्रैक्टिकली समझते हैं। मान लिया जाए कि हम you can easily change PC formatting को कंट्रोल सी से कर लेते हैं कॉपी, और यहाँ पे हम कंट्रोल we से कर लेते हैं पेस्ट, है ना।
तो हम चाहते हैं कि नहीं, ये हमसे गलती हो गया है ना, यू कैन इजीली चेंज इसी फॉर्मेटिंग जिसको हम कॉपी किए हुए हैं ये हमको हटाना है। तो उस कंडीशन में हम लोग कंट्रोल जेड का प्रयोग करेंगे, है ना। एक स्टेप और बैक जाना है तो हम कंट्रोल जेड करेंगे, तो देखिए ये भी हट गया है ना। फिर कंट्रोल जेड करेंगे तो इस तरीके से एक एक स्टेप बैक आता जाएगा। फिर कंट्रोल जेड करेंगे, देखिए एक एक स्टेप यहाँ से बैक जा रहा है। फिर जैसे ही हम लोग कंट्रोल वाई प्रेस करेंगे तो वो हो जाएगा रीडू। कंट्रोल वाई जैसे ही प्रेस करेंगे तो जितना चीज़ अभी तक बैक हुआ है वो एक एक करके आता चला जाएगा। ये ये देखिए, है ना, कंट्रोल वाई से रीडू और कंट्रोल जेड से अंडू, है ना। तो इस तरीके से हम लोग कंट्रोल जेड और कंट्रोल वाई का यूज करते हैं, एक स्टेप पीछे जाने के लिए और एक स्टेप आगे आने के लिए।
तो ये जो shortcut हम आपको बताए हैं इसे आप ज़रूर से कॉपी में नोट कर लें और computer पे एक बार प्रैक्टिस ज़रूर से कर लें। ये जो shortcut हम आपको बताए हैं ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल में आते हैं, चाहे आप बेसिक लेवल पे काम करो या एडवांस लेवल पे, है ना। और भी shortcut हैं computer के जो कि हम आगे आने वाले वीडियो में सीखेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो ज़रूर से आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। यहाँ तक दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।